Hello everyone, welcome to my YouTube channel Genius Stage. आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे भाग करना बिल्कुल आसान तरीके से, सरल तरीके से भाग करना सीखेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए हमें भाग देनी है 16 संख्या को 2 से। तो हमने यहाँ पर 2 का पहाड़ा लिख लिया है ताकि हमें भाग देने में आसानी हो। तो पहले हम चेक करेंगे कि एक में दो का पहाड़ा आ सकता है या नहीं। तो एक तो दो के पहाड़े में आता ही नहीं है और एक छोटा भी है दो से, तो एक तो आएगा ही नहीं दो के पहाड़े में। तो अब हम इन दोनों संख्या में दो का पहाड़ा पढ़ेंगे, या तो सोलह के बराबर आ जाए या सोलह से हम कम लेंगे। तो दो के पहाड़े में हम चेक करते हैं, दो इक्का दो, दो दूनी चार, दो तिया छह, दो चौक आठ, दो पंजे दस, दो छंग बारह, दो सत्ते चौदह, दो अट्ठे सोलह। अब दो नम अट्ठारह तो अधिक हो जाएगा सोलह से, तो हम अट्ठारह नहीं लेकर हम सोलह लेंगे। सोलह आता है आठ बार। देखिए एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, तो सोलह आया है आठ बार। तो हम आठ को यहाँ लिखेंगे और सोलह को सोलह के हम नीचे लिख देंगे। मनी बार पहाड़े में जाएगा यानी दो अट्ठे सोलह, तो हम आठ को यहाँ लिखेंगे और सोलह को सोलह के नीचे लिख देंगे। अब इसको हम घटाएंगे। जब हम छह में से छह को घटाएंगे तो जीरो आएगा और एक में से एक को घटाएंगे तो जीरो आएगा। तो यहाँ पर जीरो आया है हमारा शेषफल, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं रिमाइंडर। तो ये है शेषफल और इसको बोलते हैं हम भागफल। आपको ये समझ में आया होगा। अब हम करते हैं दूसरा प्रश्न। तो अब हम करेंगे दूसरा प्रश्न और तीसरा प्रश्न। यहाँ पर हमने तीन के पहाड़े वाले हमने यहाँ पर दो प्रश्न लिए हैं और साइड में हमने तीन का पहाड़ा भी लिख लिया है ताकि हमें ये क्वेश्चन करने में आसानी हो। देखिए अब हमें चेक करना है कि तीन के पहाड़े में पंद्रह कितनी बार जाता है। तो चेक करते हैं, तीन इक्का तीन, तीन दूनी छह, तीन तिया नौ, तीन चौक बारह, तीन पंजे पंद्रह। तो तीन के पहाड़े में पंद्रह पांच बार आया है, तो पांच संख्या को हम यहाँ लिखेंगे और पंद्रह को पंद्रह के नीचे लिख देंगे। अब इसको हम घटाएंगे, तो पांच में से पांच को घटाएंगे तो जीरो आएगा और एक में से एक को घटाएंगे तो जीरो आएगा। तो शेषफल आएगा जीरो और भागफल आएगा पांच। अब हम करते हैं तीसरा प्रश्न। तीसरे प्रश्न में हमें सत्ताईस को भाग देनी है तीन से। तो हम चेक करेंगे कि सत्ताईस कितनी बार आता है तीन के पहाड़े में। तीन इक्का तीन, तीन दूनी छह, तीन तिया नौ, तीन चौक बारह, तीन पंजे पंद्रह, तीन छंग अठारह, तीन सत्ते इक्कीस, तीन अट्ठे चौबीस, तीन नम सत्ताईस।
तीन ढाई तीस, तीस को तो हम यहाँ पर नहीं लिख सकते हैं क्योंकि तीस बड़ा होगा सत्ताईस से, और सत्ताईस कहाँ आ रहा है तीन के पहाड़े में? नौ बार। देखिए एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ, तो तीन नम सत्ताईस। नौ को हम यहाँ लिखेंगे और सत्ताईस को सत्ताईस के नीचे लिख देंगे और इसको हम घटाएंगे। फिर सात में से सात को घटाएंगे तो जीरो आएगा और दो में से दो को भी घटाएंगे तब भी जीरो आएगा, तो शेषफल आएगा जीरो और भागफल आएगा नौ। अब हम कुछ और सवाल भी करते हैं। अब यहाँ पर हम कुछ और सवाल भी करते हैं। पहले हमें बीस को भाग देनी है चार से, फिर हमें एक सौ अट्ठाईस को भाग देनी है चार से। इस क्वेश्चन को आपको ध्यान से समझना होगा। तो पहले हम पहला क्वेश्चन करते हैं, फिर हम इसका दूसरा सवाल भी करते हैं। पहले सवाल में हमें बीस को भाग देनी है चार से, तो हमने यहाँ पर साइड में चार का पहाड़ा लिख लिया है। अब हम चेक करेंगे कि बीस कितनी बार आता है चार के पहाड़े में। चार इकाना चार, चार दूनी आठ, चार तिया बारह, चार चौक सोलह, चार पंजे बीस, तो पांच बार आता है बीस। तो पांच संख्या को हम यहाँ लिखेंगे और बीस को बीस के नीचे लिख देंगे। ये तो बहुत ही आसान था। अब हम बीस में से जब बीस को घटाएंगे तो आएगा जीरो। शेषफल आया है जीरो और भागफल आया है पांच। अब हम करते हैं इस सवाल को भी। तो यहाँ पर देखिए बहुत बड़ा नंबर है ये एक सौ अट्ठाईस, इसको भाग देनी है हमें चार से। तो देखेंगे एक तो आएगा नहीं चार के पहाड़े में, तो हम इन दोनों नंबर में चेक करेंगे कि चार का पहाड़ा कितनी बार आता है। तो चार इकाना चार, चार दूनी आठ, चार तिया बारह, तो तीन बार आया है बारह, तो तीन को यहाँ लिखेंगे और बारह को बारह के नीचे लिख देंगे। अब हमें क्या करना है, इसको घटाना है। तो घटाएंगे तो दो में से दो जाएगा तो जीरो आएगा और एक में से एक जाएगा तो जीरो आएगा। तो हम यहाँ पर लगाएंगे क्रॉस, ताकि हमें इससे याद रहे कि हमें यहाँ पर कुछ नहीं लिखना है। अब हम तीसरा अंक को नीचे लिख लेंगे। मतलब जब हमने यहाँ तक कंप्लीट कर लिया है क्वेश्चन, तो इससे आगे क्या नंबर लिखा हुआ है आठ, तो हम आठ को नीचे लिख लेंगे। अब चार के पहाड़े में चेक करेंगे कि आठ कितनी बार आता है, तो चार इकाना चार, चार दूनी आठ, तो दो बार आया है आठ, तो दो संख्या को यहाँ लिखेंगे और आठ को इसके नीचे लिख देंगे। अब आठ में से आठ को घटाएंगे तो कितना आएगा जीरो, तो शेषफल आया है जीरो और भागफल आया है बत्तीस। अब हम करते हैं कुछ और सवाल। इस सवाल में हमें एक सौ पच्चीस को भाग देनी है पांच से। तो इस क्वेश्चन को इजी करने के लिए हमने साइड में पहाड़ा लिख लिया है पांच का। अब हम चेक करेंगे, एक तो आता नहीं है पांच के पहाड़े में, तो हम दो संख्या में चेक करेंगे, या तो बारह आ जाए या बारह से हम कम लेंगे। तो पांच के पहाड़े में बारह से कम कौन सी संख्या है, दस। दस कितनी बार आता है पांच के पहाड़े में, पांच इकाना पांच, पांच दूनी दस, दो बार आता है। तो दो संख्या को हम यहाँ यहाँ लिख देंगे और दस को हम इसके नीचे लिख देंगे, यानी बारह के नीचे हम दस को लिखेंगे। अब इसको हम घटाएंगे, दो में से जीरो को घटाएंगे तो आएगा दो और एक में से एक को घटाएंगे तो जीरो आएगा। तो यहाँ पर हम लगा देंगे क्रॉस। अब देखिए यहाँ तक तो कंप्लीट हो गया है। इससे अगला नंबर है पांच, तो पांच को हम नीचे लिख लेंगे। अब पांच के पहाड़े में चेक करेंगे कि पच्चीस कितनी बार आता है पांच के पहाड़े में। पच्चीस आ जाए या पच्चीस से हम छोटा नंबर लेंगे, लेकिन पच्चीस तो आ ही जाता है पांच के पहाड़े में, लेकिन कितनी बार? पांच इक्का पांच, पांच दूनी दस, पांच तिया पंद्रह, पांच चौक बीस, पांच पंजे पच्चीस, तो पांच बार आता है पच्चीस। तो पांच संख्या को यहाँ लिखेंगे और पच्चीस को इसके नीचे लिख देंगे। अब इसको हम घटाएंगे तो शेषफल कितना आएगा, पांच में से पांच जाएंगे तो जीरो आएगा और दो में से दो को घटाएंगे तो जीरो आएगा, तो हम शेषफल लिख देंगे यहाँ पर जीरो। तो ये होता है शेषफल, जैसे कि अभी हमने पहले देखा था शेषफल होता है और इसको बोलते हैं हम भागफल। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.